हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें और देखिए हमारे नए वीडियो सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं हूँ जगन और द्रोगाजी.com पर आप सबका स्वागत है दोस्तो ओनर कंपनी ने अपना नया स्मार्टफोन ओनर नया नया भारत में पेश कर दिया है और स्मार्टफोन के कीमत करीब 8000 रुपए है दोस्तो ये स्मार्टफोन एक्स्तोजी तोर पर ओनलेड एकमर्स एप्सरेट फ्लिपकर पर मिलेगा और इसकी बिकरी 14 अक्टूबर से शुरू होगी दोस्तो आपको बता दे कि ओनर नया नया के सारे स्पेसिफिकेशन कुछी दिन पहले मलेशिया में लॉच्छ किये हुए हुआवे नोवा 2i के जैसे ही है यानि कि ये दोनों स्मार्टफोन एक जैसे ही है इस जीवाइस ही सबसे एम का सिया थे 4 कैमरा यहां दोस्तो इस जीवाइस में दो फ्रंट कैमरा के साथ दो रियर कैमरा दिया गया है साथी फुल विजन दिस्पे भी मौजूद है अगर देखते हैं कि जीवाइस के बाकी फीचर्स क्या है दोस्तो यह स्मार्टफोन ब्लू, ब्लैक और गोल्ड कलर वेरेंट में खरीदने के लिए उपलब्ध है मेटल दिनी बॉड़ी के साथ बना यह स्मार्टफोन एक क्लासिक लूप देता है curved और rounded edges पर मिलती soft antenna bands आकरशक लगती है दिखने में यह स्मार्टफोन simple है पर शांदार लगता है फोन में पीचे की तरफ निशले इससे पर Honor का लोगो दिया गया है और फोन के रियर पैनल पर ही कैमेरे के साथ एक fingerprint sensor भी integrated है स्मार्टफोन का dimension बताएं तो इसकी height 156.2 mm, 75.2 mm और 7.5 mm पतले स्मार्टफोन का वज़र 114 ग्राम का है Honor 99 में 5.9 inch का full HD plus IP screen है जो 18 by 9 aspect ratio के साथ आता है इसका screen resolution 2160 x 1080 pixel का है और pixel density 407 ppi की है फोन में करेत एक bezel less display है, screen to body ratio 83% का है क्यानि कि ये अच्छी खासी बड़ी screen है, जिस पर side by side यानि कि एक screen पर दो एक चलाने में भी आसानी होगी user browsing smoothly कर पाएंगे, games खेल पाएंगे और बड़ी अ कलर्स के साथ चमकदा screen पर movies भी देखने में मज़ा आएगा दोस्तो screen बड़ी है पर पतला smartphone होने के कारण उगली आसानी से हर जगह पहुँच जाती है overall दोस्तो ये full HD plus display user को काफी पसंद आएगा और नायनाय में कई gesture आधरित mode भी दिये गए हैं, जिसका लक्ष स्मार्टफों को ज़्यादा आकरशक बनाना है जिसे screen पर as-draw करने पर उपर से नीचे एक आर्टिकल की तरह लंबा screenshot कैद हो जाता है साथ एक नकल से दो बाट आप करने पर screenshot लिया जा सकता है जिबकि दो उगलियों से screen recording शुरू हो जाती है Technical Specifications और Hardware में इस स्मार्टफों में 2.36 GHz OctaCore 3659 प्रोसेसर दिया गया है जो 16 nanometer architecture पर बना है दोस्तों ये प्रोसेसर परफॉमेस में काफी तेज है साथ ही मलिडा स्केंग के लिए पूल में 4GB की RAM दी गई है इन्बी स्टोरें 64GB दी गई है इस स्मार्टफोन में Android 7.0 Nougat Operating System पर आधारित MIUI 5.1 पर चलता है जो सो ये स्मार्टफों को अच्छी तरह से कस्टमाईज किया जा सकता है स्मार्टफोन को पावर देने के लिए 3340 mAh की बैटरी दी गई है जिसके साधरन इस्सिमाल के साथ 2 दिन तक का टॉक टेम वेकप मिलने का दावा किया गया है फोन की सबसे आयम खासिया थे स्मार्टफोन में दी गए 4 कैमरे Honor 9i में रियर पर 12MP और 2MP के दो सेंसर दिये गए है कैमरे सेटप वर्टिकल है और LED फ्लेश को 89 बेंट में ही इंटिकरेटेट किया गया है दोनों सेंसर फेस दिटक्शन आटो फोकस और आटो फोकस के साथ आते हैं ये कैमरे कामाल का depth of field बनाता है और professional bokeh effect से subject आकरशक दिखाई देता है तस्वीरे नई clarity और चमाक के साथ आती है आसाने से screen पर कहीं भी टाइप करने पर फोकस हिया जा सकता है और कैमरे नेच्रल वर bright light में तस्वीरे क्लिक करेगा beauty 4.0 algorithm से healthy skin वाली साफ और detail pictures आती है स्मार्टपॉन में selfie लेने के लिए आगी की तरफ 13MP और 2MP के sensor है जो fixed focus lens और soft light flash से less है तो अंदरे में pictures क्लिक करते समय समस्या नहीं आएगी 13MP lens का aperture f2.0 का है जो picture focus को render करने का काम करता है जबकि 2MP का camera depth of field बना कर clear और boke effect के साथ बढ़िया selfie लेरे में मज़द करता है इन features के अलावा ये भी एक खास feature है कि तस्वीरे क्लिक करने के बाद भी focus किया जा सकता है जोस्तों ये हुई camera के बाद आप connectivity features देखे तो correctivity feature में 4G LTE, Wi-Fi, Bluetooth 4.2, GPS, GLONASS, USB OTG, 3.5M headphone jack और USB 2.0 Type-C port शामिल है इसके अलावा फोर में digital compass, accelerometer, SAR sensor, status indicator, gravity sensor, light sensor, proximity sensor, fingerprint sensor और compass sensor का भी support है पस दोस्तों यहाँ पर NFC नहीं मिलता है जोस्तों कुल मिलाकर हमारे opinion से इस device में निराश करने जिस्टा कोई feature नहीं है चार camera's दिये गए हैं जिनका काम अचे से बाटा गया है साथ यूजर फोटोग्राफिक अभी आच्छा नुब और ले पाएंगे इसके अलावा बड़ी full SG plus display दी गई है और hardware पर specification पार्ट भी दमदार है तो इस वीडियो में इतना ही यती पूरी जर्म करी और नायनाय के बारे में उमिद है ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा ऐसे वीडियो के लिए हमें like, comment, share और subscribe जरूर करें और इस वीडियो को देखने के लिए आपको बहुत बहुत शुक्रिया